Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि हम अपनी photo ka Background kaise remove कर सकते हैं या कैसे चेंज कर सकते हैं pixallab को यूज़ करते हुए। क्योंकि जब आप अपने यूट्यूब की वीडियो के लिए थंबनेल तैयार करते हैं तो इसके लिए pixallab की ज़रूरत पड़ती है। pixallab के ऊपर आपने टोटल अपना थंबनेल तैयार करना होता है। लेकिन बात यह है कि आपने जब अपनी पिक्चर लगानी है तो उसका Background Remove चाहिए तो वो बड़ी अच्छी लगती है। Background Remove कैसे होता है ये सीखने की कोशिश करेंगे आज की इस वीडियो में। इससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकॉन को ऑन कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिलता रहे। तो चलिए जल्दी से pixallab को मैंने ओपन कर लिया हुआ है। आप भी अगर अपनी pixallab को ओपन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। यहाँ से सबसे पहले जो न्यू टेक्स्ट लिखा हुआ है इसको डिलीट कर देंगे। डिलीट करने के बाद थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे और इसका हम साइज़ सेलेक्ट करेंगे। इमेज साइज़ में जाएंगे, उसके बाद कस्टम में जाएंगे। कस्टम में जाने के बाद यूट्यूब थंबनेल पे जाएंगे और इसको ओके कर देंगे। ये हमारा यूट्यूब का थंबनेल जो साइज़ जो है वो तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पे प्लस के निशान पे क्लिक करेंगे, गैलरी में जाएंगे। गैलरी में जाने के बाद गैलरी जैसी ही ओपन होगी तो वो वाली पिक्चर हम यहाँ से उठा लेंगे जिसका हमने Background Remove करना है। मेरे पास ये वो पिक्चर पड़ी हुई है, इसका हम Background Remove करेंगे। pixallab पर Background Remove करने के दो तरीके हैं, मैं दोनों आपको इसी वीडियो में बता देता हूँ। ये आप इसको क्रॉप कर सकते हैं, जितना हिस्सा आपने क्रॉप करना है फिर ओके कर देना है। ये आपके यहाँ पे आगे इसको आप साइज़ को कम छोटा कर सकते हैं। अब इसके Background को चेंज करने के लिए आपने ये यहाँ पे नीचे आपको पांच ऑप्शन नज़र आ रहे हैं। दरमियान वाला जो ऑप्शन है, दरमियान वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ से आप एक तो इसका ये तरीका, ये रेज़र लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको आप कम बड़ा कर सकते हैं। यहाँ से नीचे जो इसकी आप लेंथ बना सकते हैं, ये देखिए यहाँ से पकड़ के आप इसको पीछे से Background टोटल जो है रिमूव हो जाएगा। जब आपका ये पास वाले जो नज़दीक का हिस्सा है जिसको रिमूव करना थोड़ा मुश्किल होता है तो इसको आपने जूम कर लेना है पिक्चर को और इसके साइज़ को आपने छोटा कर लेना है। ये जो रेज़र साइज़ है, साइज़ को छोटा करेंगे तो यहाँ पे आपने ऐसे ऐसे करके पिक्चर को आप जूम कर सकते हैं जितना करना चाहें। ये जो आ पिक्चर के बिल्कुल पास वाला एरिया है इसको आपने बड़े एहतियात के साथ जब जूम करेंगे तो बहुत ही ईजी हो जाएगा। इसको टोटल ऐसे कर लेना है। अभी मैं इसको कर लेता हूँ तो फिर मैं आपको दिखा। ये देखें दोस्तों, आपको दिखाने के लिए मैंने एग्जांपल के तौर पर Background चेंज किया है। इसको आप ओके करेंगे तो इस तरह से करके Background चेंज हो जाएगा। अभी इसको मैंने पूरे मुकम्मल तौर पे प्रोफेशनल तरीके से नहीं किया। एक तो ये तरीका है Background चेंज करने का। अब मैं दूसरा तरीका भी आपको बता देता हूँ जो कि सिंपल है। इसी तरह हम गैलरी में जाएंगे। गैलरी में जाने के बाद हम वो पिक्चर सेलेक्ट कर लेंगे जिसका हमने Background चेंज करना है।
इसको ओके करेंगे। ये वाला जो इरेज कलर का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, ये वाला इस पर क्लिक कर देंगे, इसको ऑन कर देंगे। ऑन करने के बाद इसके लिए एक चीज़ का होना ज़रूरी है, अगर इस तरह आप Background चेंज करना चाहते हैं तो आपका जो Background का कलर है वो एक ही तरह का होना चाहिए। अगर वो रेड है तो रेड होना चाहिए, ब्लैक है तो ब्लैक होना चाहिए, ग्रीन है तो ग्रीन होना चाहिए। अगर मुख्तलिफ़ कलर का होंगे तो फिर Background चेंज नहीं होगा। इसमें दो तीन कलर हैं तो अभी इसका Background चेंज नहीं होगा, लेकिन कैसे करते हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। इसको गुड वाले निशान को ओके करेंगे। गुड वाले निशान को ओके करने के बाद ये देखें इरेज कलर में आए। यहाँ पे जो एक नंबर लिखा हुआ है इस पे आपने क्लिक करना है। यहाँ से आपने वो कलर सेलेक्ट कर लेना है जो आपके Background का कलर आ रहा है, ठीक है। अभी मेरे ब्लैक बैक पे तो मेरा ख्याल ऑफ वाइट कलर आ रहा है। इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद थोड़ा सा इसको ऐसे करेंगे तो जो Background पे कलर होगा वो ख़त्म हो जाएगा और आपका जो Background है मुकम्मल तौर पे चेंज हो जाएगा। इसके अलावा एक और तरीका है जिससे ऑटोमेटिकली Background चेंज हो जाता है, Background Background Remove हो जाता है। अगर आप वो देखना चाहते हैं तो मैं अपनी नेक्स्ट आने वाली वीडियो में उसके ऊपर मुकम्मल आपको प्रॉपर तरीके से बता दूंगा कि किस तरह से आप ऑटोमेटिक तरीके से अपना Background पिक्चर का जो रिमूव कर सकते हैं। तो ये थी आज की छोटी सी वीडियो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकॉन के बटन को ऑन कर दीजिएगा ताकि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।